Madhya Pradesh के विधानसभा चुनाव में अब 10 दिन भी नहीं बचे हैं। ऐसे में Madhya Pradesh का चुनावी घमासान और तेज हो गया है। Madhya Pradesh के विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की एंट्री हो चुकी है। यानी एमपी में अपनी हार को टालने के लिए मोदी को योगी की शरण में जाना पड़ा है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। यूपी के CM Yogi Adityanath ने आज भोपाल, शाजापुर सहित देवास जिले में चुनावी जनसभा को संबोधित किया, जहां उन्होंने एक बार फिर राम नाम का जाप कर मतदाताओं को बरगलाने की कोशिश की है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज शाजापुर, देवास और भोपाल जिले में चुनाव प्रचार किया। शाजापुर जिले की काला पीपल विधानसभा में योगी आदित्यनाथ ने जनसभा की। यहां पिछले महीने राहुल गांधी भी जनसभा कर चुके हैं। योगी आदित्यनाथ देवास जिले के खाते गांव और सोनकच्छ में जनसभा की। इसके अलावा राजधानी भोपाल जिले की बैरसिरिया में जनसभा को संबोधित किया। Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में आज बीजेपी के दिग्गज पार्टी प्रत्याशियों के लिए वोट मांगते दिखे, जिनमें केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, बैतूल में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सागर और रायसेन में चुनाव प्रचार किया। Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में बीजेपी और कांग्रेस के एक दर्जन से ज्यादा राष्ट्रीय नेता चुनाव प्रचार के लिए मैदान में उतरे हैं आज, जिनमें से पीएम मोदी, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, उत्तर प्रदेश के CM Yogi Adityanath, गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, अनुराग ठाकुर, अर्जुन मुंडा, निरंजन ज्योति शामिल हैं। कांग्रेस के दिग्गजों में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, योगेंद्र यादव भी चुनावी जनसभाओं को संबोधित करते दिखे। यानी आज का दिन एमपी में दिग्गजों के नाम रहा। वहीं एमपी में बीजेपी ने अपनी हार टालने के लिए CM Yogi Adityanath को एमपी बुला लिया है, लेकिन फिलहाल राज्य में योगी का जादू चलता नहीं दिख रहा है। वहीं बीजेपी पूरी ताकत के साथ चुनावी मैदान में ताल ठोक रही है। अब देखना होगा कि योगी की मेहनत कितनी रंग लाती है, क्या वो बीजेपी की हार को जीत में तब्दील कर पाते हैं या नहीं। db live ki report.